राम राम किसान साथियों, मैं राजकुमार वर्मा एक बार फिर हाजिर हूँ एक नई जानकारी के साथ आपके अपने YouTube channel Rajzagritech की इस नई वीडियो में। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे धान की फसल के लिए सबसे अच्छे ग्रोथ प्रमोटर के बारे में तथा जो खाद हमारी धान की फसल में अच्छी टिलरिंग बना सकते हैं, यानी हमारी धान की फसल में अच्छे कल्लों की संख्या बढ़ा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दो से तीन ऐसे खादों के बारे में बताने वाला हूँ। यदि इनका इस्तेमाल अगर आप अपनी धान की फसल में कर लेते हैं तो 100% आपकी जो धान की फसल है उसमें टिलरिंग बहुत ही अच्छी आपको देखने को मिलेगी। इनका इस्तेमाल करने से आपकी धान की फसल में मात्र 15 दिन में आपको कल्ले ही कल्ले नज़र आएंगे। तो किसान भाइयों, मैं जिन खादों के बारे में बताने वाला हूं उनका बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट आपकी धान की फसल में रहने वाला है। तो किसान साथियों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें जिससे कि आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके। तो किसान साथियों, सबसे पहला जो खाद हमने लेना है वो है यूरिया। यूरिया की मात्रा की अगर हम बात करें तो 40 से 45 किलोग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको यूरिया लेनी है। दूसरा जो किसान भाइयों खाद आपको लेना है, यानी दूसरा खाद जो आपको इसके साथ डालना है वो है Oswal crop protection private limited company का जानदार। जानदार एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके अंदर सभी आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्व उपलब्ध होते हैं जो कि हमारी धान की फसल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। किसान भाइयों, अगर आप अपनी धान की फसल में जानदार का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी धान की फसल शुरुआत से ही बहुत ही अच्छी टिलिंग लेकर चलती है। धान की ग्रोथ बहुत ही अच्छी तरीके से होती है जिससे कि आपकी फसल बहुत ही हरी भरी दिखाई देती है। बात करें इसकी मात्रा की तो जानदार की 5 किलोग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेनी है। तीसरे खाद की बात करें तो तीसरा खाद आपको लेना है cartap hydrochloride. किसान साथियों, cartap hydrochloride का इस्तेमाल अगर आप अपनी धान की फसल में करते हैं तो आपकी फसल में लगने वाले विभिन्न कीटों की रोकथाम हो जाती है और आपकी फसल बहुत ही स्वस्थ रूप से वृद्धि करती है, जिससे अंततः आपको अपनी फसल से बहुत अच्छा उत्पादन देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि इन तीनों खादों को आपको लगाना कैसे है। तो किसान साथियों, 40 से 45 किलोग्राम यूरिया को लेकर उसमें 5 किलोग्राम जानदार का इस्तेमाल करना है, यानी जानदार को यूरिया में अच्छे से मिला लेना है और 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से cartap hydrochloride को लेकर उसको भी यूरिया में अच्छे से मिक्स कर लेना है और अच्छी तरह से मिलाने के बाद अपनी धान की फसल में बिखेरना है। बिखेरने के बाद किसान भाइयों, आपको अपनी धान की फसल में सिंचाई कर देनी है। किसान भाइयों, इन खादों को लगाने के बाद आप सिंचाई करते हैं तो सिंचाई करने के 4 से 5 दिन बाद ही फसल में बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। फसल में कल्लों की संख्या ज़्यादा देखने को मिलती है और आपकी फसल बहुत ही अच्छी तरह से ग्रोथ करके चलती है। आशा करता हूँ किसान साथियों जानकारी पसंद आई होगी। यदि जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल Rajzagritech को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।